नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रखते होंगे। इस वीडियो के माध्यम से कुछ इंपॉर्टेंट बातें साझा करने जा रहा हूं। इस वीडियो का मेरा मेन मकसद यही रहेगा कि आमतौर पर आपका डेवलपमेंट, आपका प्रोग्रेस, आपका इंक्रीमेंट, आपका अपलिफ्टमेंट, आपका एक प्रकार से समझिए कि आगे की ओर बढ़ना और विकास की ओर जाना, इसको लेकर के आप जितना सजग हैं, जितना चिंतित हैं, जितना आप परेशान हैं, जितना आप अपने आप को अलर्ट रखते हैं, आप यकीन मानिए कि आपका प्रोग्रेस को देख करके, आपके इंक्रीमेंट को देख करके, आपके डेवलपमेंट को देख करके आप जितना संघर्षशील होना, जितना हैप्पी होते हो, कहीं दूसरे लोग आपके इन तमाम चीज़ों को देख करके वो अनहैप्पी फील करता है। ये आप कहीं पर भी देखते होंगे ये चीज़ें कि लोग, अगर आप स्टेप बाय स्टेप मेहनत कर रहे हो, कहते हैं ना कि लोग मुझे ऊंचाइयों पर देख करके हैरान है मुझे, लोग मुझे ऊंचाइयों पर देखकर हैरान है मुझे, लेकिन उसने मेरे पैरों के छाले नहीं देखे। आप कितनी कड़ी मेहनत करके उस ऊंचाइयों को हासिल किया है, उस मेहनत को, उस दर्द को, उस परिस्थिति को और उस समस्याओं को, जिस समस्याओं को आपने झेला है, उसे किसी ने नहीं देखा। सिर्फ उसने क्या देखा कि आप उस मुकाम पर, उस ऊंचाई पर पहुंच गए हैं। आपको देख करके या आपकी ऊंचाइयों को देख करके, आपकी सफलताओं को देख करके लोग तो परेशान होंगे। लोग हो सकता है क्रिटिसाइज करें, लेकिन क्रिटिसाइज करने वालों को भी क्रिटिसाइज करने का तरीका नहीं पता। क्यों नहीं पता? सिर्फ वो आपकी नेगेटिव चीज़ों को ही दर्शाता है, नेगेटिव चीज़ों को ही वो सोचता है। क्रिटिसिज्म का मतलब होता है कि आप जब नेगेटिव बात करो तो पॉजिटिव की भी बात करो, जब पॉजिटिव बात करो तो नेगेटिव की भी बात करो। ये होता है एक हेल्दी क्रिटिसिज्म की बात। लेकिन नहीं, आज आपके पास सिर्फ क्रिटिसिज्म का मतलब नेगेटिव चीज़ों का बात करना हो गया है। यहाँ पर मैं आपको स्टक करना चाहूँगा, यहाँ पर आपको रोकना चाहूँगा, यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि आपका प्रोग्रेस उनके कहने से, उनके आलोचनाओं से कभी भी धीमा नहीं पड़ना चाहिए। कभी भी किसी तरह की ऑब्स्टेकल्स नहीं आने चाहिए आपके प्रोग्रेस में। दूसरों की, बाहर की यानी एक्सटर्नल वॉइसेस जो कुछ भी हो, जो भी बातें हो, उसे आप भूल जाओ, लेकिन आप अपने अंदर की, अपनी क्वालिटी को, अपने अंदर की आवाज़ को जरूर सुनो। तो यही जो आंतरिक गुण है, आंतरिक जो वॉइस है आपका, यही आपको आगे की ओर ले जाने में आपको ड्राइव करता है, ना कि बाहर के आलोचनाओं को सुनने से। अगर वो आलोचना हेल्दी, पॉजिटिव और एक मीनिंगफुल नहीं है तो सिर्फ नेगेटिव बातें हो तो उसको बिल्कुल नकारिए और उस पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए।
आपको पता होगा कि आप जब कहीं से भी किसी भी चीज़ों को जब आप करते हो या फिर कुछ कर रहे हो तो लोग आपको सिर्फ सजेशन देगा, यहाँ पे क्यों गए, यहाँ पे क्यों नहीं चले गए, ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों किया, लेकिन आपको कभी आपके बुरे हालात पर कभी वो आपको हेल्प नहीं करेगा। वो सिर्फ आपको क्रिटिसाइज करेगा, आपको बिना मतलब का आपको सलाह देगा। तो इन सब चीज़ों पर क्यों ध्यान देना, मुझे ध्यान सिर्फ इस पर देना है कि मैं कितना कैपेबल हूँ, मैं कितना एलिजिबल हूँ चीज़ों के लिए, इस पर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करना है, ना कि लोग मुझे क्या समझते हैं, कि मेरे ऊंचाइयों को देख करके क्या समझते हैं, सोचते हैं, इस पर ज़रा भी फोकस नहीं करना। I hope इस वीडियो का मेन कंसर्न यही था कि आप चाहे कितनी भी ऊंचाइयों पर चले जाएं, किसी के बातों पर सुन करके ये मत सोचिए कि अरे रे वाह, मैं इतना बड़ा बन गया, मैं ऐसा जगह पहुंच गया। इससे आपका डिमोशन भी बन सकता है। और किसी का नेगेटिव चीज़ों को सुन करके भी आप अपने को डोमरलाइज भी नहीं करें कि यार मैं इतना वर्स्ट हूँ, इतना मैं बेकार हूँ, इतना मैं मीनिंगलेस पर्सन हूँ। नहीं, इस चीज़ से भी अपने आप को नहीं रोकना। आपको या हर एक व्यक्ति को खुद को कॉन्सेंट्रेट करके एक इक्विलिब्रियम में रखना है ताकि आप अपना प्रोग्रेस हर एक स्टेप पर कर सकें। और बहुत ज़्यादा खुशी की बात नहीं तो बहुत ज़्यादा दुख की बात नहीं, लेकिन आपका प्रोग्रेस कंटिन्यू चले, हैप्पी चले, हेल्दी तरीके से चले, इस बात को मेन कंसर्न करना है। क्योंकि आपके दुख, आपके पैर के छालों को हर कोई नहीं देखा, नहीं जाना, सिर्फ उसने ऊंचाइयों को देखा, आपकी सफलताओं को देखा। I hope इस वीडियो में जो मेन कंसर्न है, मेन जो इथिक्स है, यही है कि किसी भी सिचुएशंस में किसी के बातों पर न जा करके अपनी बातों पर ध्यान दें और अपना प्रोग्रेस पर, अपने डेवलपमेंट पर, अपना इंक्रीमेंट पर ध्यान दें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।